हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TARGET TEACHING EXAM YouTube channel पे। तो UP B.Ed Entrance Exam की तैयारी में आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे hindi का प्रैक्टिस सेट नंबर तीन। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन पूछा है। पहला क्वेश्चन पूछा है कामायनी के रचनाकार हैं। तो कामायनी के रचनाकार कौन है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए जयशंकर प्रसाद। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित वर्डों में कौन सा वर्ड जो है मूर्धन्य नहीं है? तो कौन सा वर्ड जो है मूर्धन्य नहीं है? ऑप्शन में दिया है ज, ट, ड या फिर ठ। तो देखिए ये तीनों जो वर्ड हैं ये मूर्धन्य है, ट, ड और ठ। जो मूर्धन्य नहीं है वो है आपका ऑप्शन ए ज। तो इसका राइट आंसर हो गया ज। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा है, जिन स्वरों के उच्चारण में दो मात्राओं से अधिक समय लगे वे कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं? दीर्घ, प्लुत, ह्रस्व या अनुनासिक। तो इसका जो राइट आंसर है ये कहलाते हैं प्लुत। और जिनमें एक मात्रा का समय लगता है वे ह्रस्व कहलाते हैं, ऑप्शन सी में जो ह्रस्व दिया है। और जिनमें दो मात्राओं का समय लगता है उच्चारण में उन्हें हम लोग दीर्घ स्वर कहते हैं। देखते हैं अगला प्रश्न। तो क्वेश्चन नंबर चार में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है तत्सम नहीं है? ऑप्शन में दिया है नर्क, स्वर्ग, खग या भूमि। तो कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, जो भूमि दिया है यह जो है तत्सम नहीं है, ये जो है एक तद्भव शब्द है। बाकी ऑप्शन ए में नर्क दिया है, स्वर्ग दिया है ऑप्शन बी में, और ऑप्शन सी में खग दिया है। ये तीनों जो है ये तत्सम शब्द हैं। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। देखते हैं पाँच नंबर का प्रश्न। तो पाँच नंबर का प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का तत्सम रूप होगा। तो कौन सा दिया है इसमें? पूछा है हीरा का। हीरा का जो है तत्सम रूप क्या होगा? तो चारों ऑप्शन आप लोग अच्छे से देखिए। तो इसका जो राइट आंसर है हीरा का जो तत्सम होगा वो होगा ऑप्शन सी में जो दिया है हीरक, इसका राइट आंसर है। छः नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो शब्द है तत्सम नहीं है? तो चारों ऑप्शन में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? ऑप्शन में दिया है गायक, नायक, शावक या उपखान। तत्सम नहीं है यानी तद्भव है। तो कौन सा है? तो जो ऑप्शन डी में उपखान दिया है यह जो है तत्सम नहीं है, ये एक तद्भव शब्द है।
क्वेश्चन नंबर सात पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है देशज शब्द है? तो कौन सा शब्द देशज शब्द है? भौंकना, अमीर, असर या टिकट घर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए में जो भौंकना दिया है यह जो है ये देशज शब्द है। कौन सा शब्द अंधकार का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन में दिया है तम, अंधेरा, अमावस्या या तिमिर। तो कौन सा शब्द अंधकार का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी, यह जो अमावस्या दिया है यह अंधकार का पर्यायवाची नहीं है। बाकी अंधकार के पर्यायवाची में तम, अंधेरा, तिमिर ये तीनों जो है अंधकार के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा है, नीचे लिखे शब्दों के उपर्युक्त पर्यायवाची बताइए। यानी नीचे कौन सा शब्द लिखा है? जलनिधि, इसका आपको पर्यायवाची बताना है। जलनिधि का पर्यायवाची शब्द क्या है? सागर, बादल या बारिश या फिर तालाब। तो इसका जो पर्यायवाची है वो है ऑप्शन ए में जो सागर दिया है इसका पर्यायवाची है, तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, पत्नी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो ऑप्शन दिया है कलत्र, दारा, नंदिनी या प्राणप्रिया। तो कौन सा जो है पत्नी का पर्यायवाची नहीं, नहीं है? तो इसमें जो राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी नंदिनी, यह जो है पत्नी का पर्यायवाची नहीं, यह जो है पुत्री का पर्यायवाची होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा है, ठोस का विलोम है। ऑप्शन में दिया है सघन, तरल, घन या निर्धन। तो ठोस का विलोम है ऑप्शन बी में जो दिया है तरल, इसका राइट आंसर है। बारह नंबर का प्रश्न है, मसृण शब्द का विलोम है। तो कौन सा मसृण शब्द का विलोम? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी में जो रुच दिया है ये मसृण का विलोम है। क्वेश्चन नंबर तेरह, गम्य का विलोम शब्द है। तो गम्य का विलोम शब्द क्या होता है? ये होता है अगम्य। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आरती आरती शब्द युग्म का सही अर्थ भेद होगा। तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। जो यहाँ पे आरती लिखा है इसका अर्थ होता है धूप दीप आदि द्वारा पूजन, और इस आरती का अर्थ होता है दुख। देखते हैं अगला प्रश्न, पंद्रह नंबर का प्रश्न है, शुल्क और शुक्ल का अर्थ लिखें। तो कौन सा अर्थ होगा शुल्क का और शुक्ल का? तो इसमें जो राइट आंसर है ये है, जो शुल्क का अर्थ होता है वो होता है कर, और शुक्ल का अर्थ क्या होता है वो होता है सफ़ेद। तो कहाँ पे है ऑप्शन में? तो जो ऑप्शन डी में दिया है कर और सफ़ेद, इसका राइट आंसर है।
क्वेश्चन सोलह पूछा है, तीन वेदों का ज्ञाता, इस वाक्यांश के लिए जो है एक शब्द क्या होगा? तो तीन वेदों के ज्ञाता को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं त्रिवेदी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन सत्रह में पूछा है, निम्नलिखित शब्दों की शुद्ध वर्तनी बतानी है। हंसी, ऊंट, आंधी या ऊंचाई, इनमें से कौन सा राइट आंसर हो गया? तो इसमें जो राइट आंसर है ये है, जो ये आंधी लिखा है ये जो है शुद्ध वर्तनी है। क्वेश्चन अठारह में पूछा है, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो चारों ऑप्शन आप लोग देखें अच्छे से। तो इसमें जो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वो है ऑप्शन बी समर्पित। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा है, इनमें से कौन सा समूह व्यक्तिवाचक संज्ञा का सही उदाहरण है? तो चारों ऑप्शन आप लोग अच्छे से देखें, कौन सा जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा का जो है सही उदाहरण है। तो ऑप्शन ए में जो दिया है बुढ़ापा, अहिंसा, क्रूरता और प्रेम, ये तो भाववाचक संज्ञा है तो ये तो कट गया। ऑप्शन बी में जो दिया है बच्चे, अध्यापक, मनुष्य और पक्षी, तो ये तो पूरा जातिवाचक संज्ञा हो गया तो ये भी कट गया। हमको व्यक्तिवाचक संज्ञा बताना है। तो इसमें जो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा वो होगा जो ऑप्शन सी में दिया है, देखिए शीतल, गीता, मुंबई, रौनक, ये सभी के सभी जो है व्यक्तिवाचक हैं, तो इसीलिए इसका राइट आंसर हो गया व्यक्तिवाचक का ऑप्शन सी। देखते हैं अगला प्रश्न, वह बहुत अच्छा लड़का है, वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तो चारों ऑप्शनों में से कौन सा सर्वनाम इसमें राइट होगा? वह बहुत अच्छा लड़का है, तो इसमें जो राइट आंसर हो गया ये है ऑप्शन डी में जो दिया है यह निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। क्वेश्चन इक्कीस, वह पढ़ता है लेकिन शैतानी भी बहुत करता है, वाक्य में रेखांकित शब्द पहचानिए। तो इसमें जो रेखांकित शब्द है ये है लेकिन, लेकिन ये रेखांकित शब्द है, इसको आपको बताना है। तो लेकिन क्या है, ये जो है अव्यय शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। क्वेश्चन बाईस है, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में जो है पूर्वकालिक क्रिया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, वह खाना खाकर खेलने लगी। क्वेश्चन नंबर तेईस है, घर के भीतर से जो है सांप निकला, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? तो इसमें जो प्रयुक्त विशेषण है वो है संबंधवाचक, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन चौबीस में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है पुल्लिंग में प्रयोग नहीं होता है? तो कौन सा शब्द पुल्लिंग में प्रयोग नहीं होता है, यानी स्त्रीलिंग में प्रयोग होता है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी नदी। नदी जो है ये पुल्लिंग नहीं है, यह जो है स्त्रीलिंग शब्द है।
क्वेश्चन पच्चीस है, राजा ने दान दिया वाक्य का स्त्रीलिंग रूप होगा। तो चारों ऑप्शन में से कौन सा राइट आंसर है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, राजा का स्त्रीलिंग हो जाएगा रानी, तो रानी ने दान दिया। क्वेश्चन छब्बीस में पूछा है वर्षा शब्द का उचित बहुवचन ज्ञात करें। तो वर्षा का उचित बहुवचन क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी, वर्षा का जो बहुवचन होता है वो वर्षा ही होता है। क्वेश्चन सत्ताईस, प्र उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रगति, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया, प्र प्लस गति। क्वेश्चन अट्ठाईस में पूछा है परा उपसर्ग से, उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो परा उपसर्ग से कौन सा शब्द बना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पराजय, परा प्लस जय। क्वेश्चन उनतीस में पूछा है कि अभी उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए अभ्यर्थी, अभि प्लस अर्थी। क्वेश्चन तीस में पूछा है ईया प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए जयपुरिया। क्वेश्चन इकतीस में पूछा है इक प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा नहीं है? तो इक प्रत्यय से बना शब्द कौन सा नहीं है? तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो इसमें जो राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी तैराक, इसमें जो है इक प्रत्यय नहीं लगा है। क्वेश्चन बत्तीस पूछा है तब प्रत्यय से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? तो तब प्रत्यय से कौन सा शब्द बना है? तो इसमें राइट आंसर हो गया ऑप्शन जो बी में दिया है रंगत, इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन तैंतीस में पूछा है निम्नलिखित चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है, यानी छाती पर सांप लेटना। इसका, इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा? तो इसका जो अर्थ होता है वो होता है ईर्ष्या करना। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन चौंतीस, गुलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है ऑप्शन बी में जो दिया है लापता होना, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन पैंतीस, निम्नलिखित प्रश्नों में से चार विकल्प दिए गए हैं, उस विकल्प का चयन करें जो सही संधि विच्छेद है जिसमें। तो स्वच्छंद का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका जो सही संधि विच्छेद है वो है जो आपका ऑप्शन सी में दिया है स्व प्लस छंद, इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन छत्तीस में पूछा है भवन शब्द में कौन सी संधि होगी? तो इसमें कौन सी संधि है? तो इसमें अयादि संधि है, भो प्लस अन, जिसमें अय आय औ आओ आय जिस भी शब्द में उसमें जो है आपकी अयादि संधि रहती है।
भो प्लस अन से मिलकर ये भवन हो जाएगा। क्वेश्चन सैंतीस पूछा है, न्यायालय में कौन सा समास है? तो न्याय के लिए आल, आलय, यानी कि इसमें तत्पुरुष समास है। जिसमें कारक चिन्ह मिलते हैं उसमें जो है तत्पुरुष समास होते हैं। क्वेश्चन अड़तीस, अनजाने में कौन सा समास है? तो इसमें कौन सा समास है? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी, इसमें जो है अव्ययीभाव समास है। क्वेश्चन उनतालीस, प्रयागराज में जो है गंगा नदी बहती है, यह जो है किसका उचित उदाहरण है? यानी यह जो वाक्य है वो कौन सा वाक्य है, सरल, संयुक्त या मिश्र? तो ये जो है सरल वाक्य है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन चालीस, पुत्री के द्वारा माता को पत्र में संबोधन क्या होगा? तो ये होगा पूजनीय माता जी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन इकतालीस, कार्यालय आदेश में अधिकारी का हस्ताक्षर किस स्थान पर आएगा? तो ये आएगा नीचे दाहिनी तरफ, यानी ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो चारों ऑप्शन आप लोग अच्छे से देख लें, तो कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसमें जो शुद्ध है वो है अपने हाथों से काम करना जो है अच्छा होता है, यह जो है शुद्ध है। बाकी तीनों ऑप्शन भी हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें दिया है तेरी बात सुनते सुनते कान पक गए, तो यहाँ बात नहीं होगा, यहाँ होगा बातें सुनते सुनते कान पक गए, तो इसलिए ये गलत हो गया है। फिर दिया है आपका मैं मैं यह काम नहीं किया हूँ, तो यहाँ मैं नहीं होगा, मैंने हो, होगा, तो इसलिए ये भी गलत है। फिर दिया है आपका उसने संतोष का सांस ली, तो यहाँ का नहीं होगा, यहाँ की होगा, तो इसलिए ये भी गलत है। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। क्वेश्चन तैंतालीस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो ये भी वाक्य शुद्धि से प्रश्न है, तो चारों ऑप्शन आप लोग देखें। तो इसमें जो शुद्ध वाक्य है ये है जो ऑप्शन डी में दिया है, युग की मांग का यह बीड़ा कौन उठाता है, इसका राइट आंसर है। तो बाकी तीनों ऑप्शन देखें हम लोग। तो इसमें दिया है इस पर्वतीय क्षेत्र में सर्वस्व शांति होती है, तो सर्वस्व यहाँ नहीं होगा, यहाँ होगा सर्वत्र, यहाँ सर्वत्र होगा, तो ये गलत हो गया है। यहाँ दिया है बच्चे को छीलकर केला खिलाओ, तो बच्चे को छीलकर केला नहीं, यहाँ पे होगा केला छीलकर जो है बच्चे को खिलाओ, तो ये भी गलत हो गया। फिर ऑप्शन सी में दिया है राम ने बड़ी मेहनत की और वह सफल हुआ, तो यहाँ पे जो दिया है बड़ी, तो बड़ी नहीं होगा, यहाँ पे होगा बहुत, राम ने बहुत मेहनत की वह सफल हुआ, तो ये भी गलत हो गया।
क्वेश्चन चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो ये भी वाक्य शुद्धि से प्रश्न है। तो कौन सा शुद्ध है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, चारों ऑप्शन आप लोग देख के बताएं कौन सा राइट आंसर है। तो इसमें जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन ए, डाकुओं के आतंक से जो है सारा गांव थर्राता था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। बाकी ऑप्शन बी में जो दिया है, मैं सोमवार के दिन तुम्हारे घर आऊँगा, तो यहाँ पे सोमवार के साथ दिन का प्रयोग नहीं होगा, या तो सोमवार होगा या तो दिन होगा, तो इसलिए ये गलत हो गया। ऑप्शन सी में दिया है वह क्या जाने कि मैं कितना जी, जीवित हूँ, तो इसमें जो है कितना नहीं होगा, कैसे होगा, यहाँ होगा कैसे जीवित हूँ, तो ये भी गलत हो गया। फिर दिया है किसी और लड़के को बुलाओ, तो इसमें क्या गलती है? तो इसमें जो गलती है किसी और लड़के नहीं होगा, किसी दूसरे लड़के को बुलाओ, तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। पैंतालीस नंबर का प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से निर्देशक चिन्ह कौन सा है? तो निर्देशक चिन्ह कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये जो लिखा है ये जो है निर्देशक चिन्ह है। अब क्वेश्चन छियालीस आपको गद्यांश दिए गए हैं, तो गद्यांश आप लोग अच्छे से वॉच करिए, मैं इसका आंसर बता दूंगा आपको। गद्यांश इजी आता है, कोई बहुत टफ नहीं आता है, तो आप लोग आसानी से कर लेंगे। बस क्वेश्चन वॉच करें और गद्यांश में ढूंढें कहाँ दिया है, तो आपको आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन पूछा है, पुस्तकालयों के द्वारा किसके जीवन की रक्षा, पुष्टि और अभिवृद्धि होती है? तो जब आप लोग गद्यांश पढ़ेंगे तो उसमें दिया गया है साहित्य, साहित्य की, सॉरी साहित्य कहाँ दिया है? ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन सैंतालीस, साहित्य की उन्नति के साधनों में महत्वपूर्ण स्थान किसका है? तो किसका है? तो यह है पुस्तकालय का। सारी बात ये गद्यांश में लिखी गई है, जब आप लोग गद्यांश देखेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन अड़तालीस, सभ्यता के इतिहास का जीता जागता गवाह है, तो क्या है? यह है पुस्तकालय, ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन उनचास पूछा है, मुद्रण कला के आविष्कार के पहले कौन सा कार्य कठिन था? तो कठिन था जो कार्य वो था पुस्तकों का संग्रह। क्वेश्चन पचास, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है। तो जब आप लोग गद्यांश पढ़ेंगे तो उसमें जो आपको शीर्षक मिलेगा वो मिलेगा पुस्तकालय और भारत, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। तो यहाँ पे पूरे पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। तो जितने भी लोगों ने वीडियो को वॉच किया है, अगर उन लोगों को जो क्वेश्चन कराए गए हैं वो इंपॉर्टेंट लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।